Hello friends, welcome to our channel stitching with Reena. Friends, आज हम सीखेंगे खूबसूरत सी Sleeve Design बनाना। तो ये देखिए, इसको स्लीव्स हमने ले ली है और ये देखिए हमने बुकरम को कट करके और कपड़े पे हमने पेस्ट कर लिया है। तो इसकी जो अंदर की लंबाई है, बुकरम की अंदर की ढाई इंच है और ये देखिए अंदर की जो नीचे की साइड हमने चौड़ाई रखी है वो भी हमने ढाई इंच रखी है। तो इस शेप में हमने कट करके इसको कपड़े पे पेस्ट कर लिया है। अब इसके बाद स्लीव्स के सेंटर में हम एक छोटा सा कट लगाएंगे। यहाँ पे इस तरह से हमें छोटा सा ही कट लगाना है और वह हम स्लीव्स को सीधा करेंगे, इस तरह से रखेंगे। ये हमने उल्टी साइड में रखा है स्लीव्स को और इसके बाद इस तरह से इसको डिज़ाइन को इसके ऊपर रख के हमें एक सीधी कच्ची सिलाई लगा लेनी है पहले, ताकि ये डिज़ाइन हमारी इधर उधर ना हो। अब इसके बाद इसी शेप में हमें सिलाई लगा लेनी है। कपड़े पे सिलाई लगाना है, सिलाई हमें बुकरम के ऊपर नहीं लगाना है। अब इसके बाद हमें अंदर के कपड़े की कटिंग कर देनी है और यहाँ पे हमें छोटे-छोटे से कट लगा लेना है ताकि हमारी डिज़ाइन जो है अच्छे से फिनिशिंग के साथ फोल्ड पलट जाए। तो इसके बाद हमें इसको इस तरह से सीधी साइड में पलट लेना है। तो ये देखिए इस तरह से इसको हमने पलट के और प्रेस करके ले लिया है। ये देखिए इस तरह से। अब इसके बाद हमने ये देखिए कपड़े के छोटे-छोटे टुकड़े कट करके रखे हुए हैं, बहुत सारे हैं ये। तो इनकी जो हमने लंबाई रखी है वो हमने डेढ़ इंच रखी है, ये देखिए। और इसकी जो चौड़ाई है वो भी हमने डेढ़ इंच रखी है। अब इसके बाद हमें एक टुकड़े को लेना है इस तरह से और इसे हमें ट्रायंगल शेप में इस तरह फोल्ड करना है और इसके बाद हमें दूसरी साइड में इस तरह से फोल्ड करना है इसको। अब इसके बाद एक तरफ से हमें इस तरह से हाफ पे ही फोल्ड करना है और हमें दूसरी तरफ से भी इसके ऊपर इस तरह से फोल्ड कर देना है। तो ये देखिए इस तरह से हमें डिज़ाइन बना के रेडी कर लेनी है। इसी तरह से हमें सारे पीसेस की डिज़ाइन बना के कंप्लीट कर लेना है। ये ऐसे ही हमें फोल्ड करते जाना है और सिलाई लगाते जाना है। तो ये देखिए इस तरह से हमने इस डिज़ाइन को भी कंप्लीट कर लिया है। अब इसके बाद हम आस्तीन को लेंगे और हमने जो ऊपर डिज़ाइन बनाई है यहाँ पे ये जो फोल्डिंग वाला बुकरम है हमें इसके नीचे इस तरह से डिज़ाइन को रखना है। ये देखिए इस तरह से, और डिज़ाइन हमारी एक बराबर में ही होनी चाहिए, ऊपर नीचे नहीं होनी चाहिए, इससे फिनिशिंग अच्छी नहीं आएगी। तो ये देखिए इसी तरह से हमें एक बराबर में करते रहना है और हमें इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है।
ये देखिए इस तरह से हमें बराबर करते जाना है और सिलाई लगाते जाना है। तो इसी तरह से हमें पूरे में डिजाइन सिल के कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए इस तरह से इसको हमने कंप्लीट कर लिया है। ये देखिए अब इसके बाद हमने ये देखिए और पीसेस लिए हैं। इनकी जो लंबाई हमने रखी है ये देखिए वो तीन इंच रखी है और हमने इनकी चौड़ाई भी तीन इंच रखी है। इस तरह से हमने स्क्वायर पीस में इनको कट कर लिया है और इसको भी हमें उसी तरह से ट्रायंगल शेप में फोल्ड करके फिर से ट्रायंगल शेप में फोल्ड करके इस तरह से फोल्ड करके डिज़ाइन बना लेनी है। तो इनकी भी हमें इसी तरह से पूरी डिज़ाइन बना के कंप्लीट कर लेनी है। तो ये देखिए इसको भी मैंने इसी तरह से बना के कंप्लीट कर लिया है। अब इसको हम स्लीव को सीधी साइड में ही रखेंगे और इस डिज़ाइन को हमें आगे की साइड में रखना है। उल्टी साइड में हमने डिज़ाइन रखी है और स्लीव जो है वो हमने सीधी साइड में रखी है और इसके ऊपर हमें इस तरह से सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए इसी तरह से हमें एक बराबर में ही सिलाई लगा के इसको कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए इसको हमने कंप्लीट कर लिया है। अब इसके बाद हमें सीधी साइड में इस तरह से इसको फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर भी हमें एक सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए ऐसे इसको हमने कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद हमने ये देखिए ये लेस ली है, तो इसको हमें जहाँ पे हमने डिज़ाइन लगाई है उसी के ऊपर इस तरह से रख के इसको हमें सिल लेना है। इसके ऊपर इस तरह से इसको हम जोड़ लेंगे। इसी तरह से हमें नीचे की साइड भी हमें लेस को लगा लेना है यहाँ पे। तो ये देखिए इस तरह से हमने यहाँ पे भी लगा के इसको कंप्लीट कर लिया है। ये देखिए इस तरह से हमारी स्लीव डिज़ाइन बन के रेडी हो गई है। फ्रेंड्स वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी करिएगा। Thanks for watching my video.